मैंने कुछ टाइम पहले एक वीडियो बनाई थी how to create PayPal account in Pakistan. उसमें मैंने अथेंटिक वे सिखाया था कि आप किस तरह से PayPal account बना सकते हो। उसके नीचे मुझे बहुत सारे कमेंट्स मिले कि हमारा यूके अकाउंट ऐड नहीं हो रहा, हमारे से वेरिफिकेशन मांगी जाएगी तो क्या होगा, हमारे पैसे भर के देना, ये करना वो करना। भाई एक मिनट, लाइव आपको मैं बैंक pakistan में रहते हुए अटैच करके दिखाता हूँ। मैं कोई वेरिफिकेशन नहीं करूंगा, मैं कुछ नहीं करूंगा, आपके सामने ट्रांजेक्शन होगी, एवरीथिंग आपके सामने लाइव करके दिखाने वाला हूँ। आप यही काम फीस दे के लोगों से करवा रहे हैं। लोग क्या कर रहे हैं यार, कह रहे हैं भाई मैं पांच हजार रुपए चार्ज करूंगा, आपको PayPal account बना के दे दूंगा जिसमें आपकी बैंक भी अटैच होगी। तो यार वो इस सर्विस के चार्ज कहना हो, और अगर यही चीज मैं आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखा रहा हूँ तो आप उसके नीचे फतवे देना स्टार्ट कर देते हो, क्योंकि आप लोग इससे वाकिफ नहीं हो। मुझे इस चीज से कोई प्रॉब्लम नहीं है, आपकी भी नॉलेज में मैं इजाफा करने वाला हूँ। आपको लाइव दिखाता हूँ कि किस तरह से आपने बैंक अटैच करनी है। लोग दिखा रहे हैं पेनियर की बैंक अटैच करना, ये सारा कुछ मैं आपको स्क्रीन पर समझाता हूँ कि ये क्या प्रॉब्लम चल रही है। तो भाई ये है मेरा PayPal account. यहाँ से आपको बैंक ऐड करने के लिए सबसे पहले क्या करना है, ये लिखा हुआ है ऐड अ कार्ड और बैंक, आपने सिंपली इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद आपके पास आ जाएंगे दो ऑप्शन, लिंक का डेबिट और क्रेडिट कार्ड, लिंक का बैंक। आपने विड्रॉ करना है तो आपको बैंक ऐड करनी होगी। सिंपली आप बैंक ऐड पर जाएंगे, यहाँ से आपको बहुत सारी बैंक्स मिल जाएंगी जो कि यूके बेस्ड है, क्योंकि मैंने अकाउंट आपको जो बनाना सिखाया था वो यूके बेस्ड था। सिंपल आप आएंगे पेनियर में, यहाँ पर आपको एक दो तीन बैंक्स मिल जाएंगी। यहाँ पर आपने क्लिक करना है जीबीपी पे। अब ये मेथड आपको बहुत सारे लोग सिखा रहे हैं, लेकिन इसमें जो प्रॉब्लम आ रही है ये भी मैं आपको बताता हूँ, लेकिन आपने बैंक अटैच कैसे करनी है ये भी आपको मैं बताता हूँ। यहाँ पर आने के बाद ये लिखा हुआ जीबीपी, यहाँ पर आपने अपनी डिटेल्स देख लेनी है। ये लिखा हुआ व्यू इन्फो, आपने सिंपली व्यू इन्फो पर क्लिक करना है और ये आपकी सारी बैंक डिटेल्स आ गई है। बैंक नेम क्या है, बार्कलेज। यहाँ पर पेनियर क्या ऑफर कर रहा है आपको, बार्कलेज। जी हाँ, आपने बार्कलेज पर क्लिक किया, आपने यहाँ पर एग्री पर क्लिक नहीं करना, बल्कि link your bank are different way पर क्लिक करना है। यहाँ पर आने के बाद आप चीज़ देखें, यहाँ पर क्या मांग रहा है, bank account sort code. यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, सॉर्ट कोड। आपने सिंपली सॉर्ट कोड को कॉपी किया, यहाँ पर आपने पेस्ट कर दिया, यहाँ पर आपके सामने इस तरह का कुछ आ जाएगा। अगेन आप यहाँ पर आएंगे, अकाउंट नंबर, आपने सिंपली यहीं से अकाउंट नंबर कॉपी किया और यहाँ पर आप कर देंगे पेस्ट, आपका आ गया अकाउंट नंबर। अब जैसे ही आप एग्री एंड लिंक पर क्लिक करेंगे आपके सामने आ जाएगा एरर। जी हाँ, ये इस तरह से सॉल्व नहीं होता। अब आप लोगों की भी यही प्रॉब्लम आ रही होगी ना, तो आप लोगों ने फतवे देना स्टार्ट कर देने के भाई नहीं होता, आप झूठ बोल रहे हो, आप ये और वो। मैं लाइव करके दिखा रहा हूँ ना आपको। यहाँ पर आने के बाद ये सारा काम हो गया, आपका अटैच नहीं हो रहा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। दूसरा सोल्यूशन zoraintech पर अवेलेबल है। आपने सिंपली आ जाना है वाइज डॉट कॉम पर। वाइज एक बैंक है जो आपको ऑफर करती है बहुत सारे bank account. यहाँ पर आने के बाद आप पेमेंट्स में आएंगे, पेमेंट्स में आने के बाद यहाँ पर आपको मिल जाएगा ब्रिटिश पाउंड। आपने सिंपली इस पर क्लिक करना है, सारा प्रोसेस डिटेल में समझना है, फिर आप कहेंगे यार समझ नहीं आ रहा। ठीक है, ये लिखा हुआ शॉर्ट कोड। अब मजे की बात यह है, आपको यहाँ पर बैंक नेम नहीं मिलता। क्या आप बार्कलेज में इसको ऐड करोगे? जी नहीं, आप अपने आओगे PayPal account में, इन सबको आप कट कर दो। अगेन वॉलेट में जाना है, लिंक आप बैंक पर क्लिक करना है, कोई प्रॉब्लम नहीं। यहाँ पर अब आपको बार्कलेज या कुछ भी नहीं लेना, आपने सिंपली यहाँ पर लिखना है वाइज, डब्ल्यू I S E. आपने वाइज लिखा, नहीं आ रहा, ये लिखा हुआ है इंटर your bank detail, आपने सिंपली इस पर कर देना है क्लिक। इस पर क्लिक करने के बाद आप शॉर्ट कोड, सिंपली मैंने शॉर्ट कोड यहाँ से कॉपी किया, यहाँ पर मैं शॉर्ट कोड पेस्ट करूंगा, ये सामने आपके क्या लिखा हुआ आ गया, वाइज पेमेंट एलटीडी।
जी हाँ, यहाँ पर अकाउंट नंबर सिंपली आपने अकाउंट नंबर को कॉपी किया, यहाँ पर आप अकाउंट नंबर पेस्ट करेंगे। अकाउंट नंबर पेस्ट करने के बाद मैंने एग्री एंड लिंक पर जैसे ही क्लिक करना है, ये आपके सामने नेक्स्ट प्रोसेस पर चला जाएगा। नेक्स्ट प्रोसेस पर जाने के बाद ये कह रहा है कि हमने 0.01 GBP deposit किए हैं आपके वाइज अकाउंट में, उसी के अंदर हमने एक कोड भेजा होगा आपकी वेरिफिकेशन के लिए, आप वो कोड सिंपल यहाँ पर एडिट ऐड कर दें। अब आप आ जाएंगे अपने वाइस अकाउंट में और यहाँ होम पर आपके सामने डैशबोर्ड आएगा। अब ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि ये मोबाइल वर्जन पर अभी वर्क कर रहे हैं। मुझे अपने मोबाइल से एक कोड कॉपी करना है, मैं यहाँ पर डालूंगा, अभी आपके सामने वेरीफाई हो जाएगा। उससे पहले मैं वेरिफिकेशन आप लोगों को दिखा देता हूँ। ये कोड वाला सेक्शन है, सिंपली मैंने इसको डुप्लीकेट कर लिया। यहाँ पर आपके सामने क्या आ रहा है, कंफर्म वाइज पेमेंट LTD, ये आपका अकाउंट नंबर जो कुछ था ये सारा कंफर्म आ रहा है। आपने सिंपली कंफर्म पर क्लिक करना है, वापस आप कोड वाले पे आ जाएंगे। इसका मतलब हमारी बैंक अटैच हो रही है, तो ये सारा कुछ आ रहा है। ये लिखा हुआ है रेडी टू कंफर्म और ये कंफर्म your bank और फलाना। यहाँ पर आपने कंफर्म करना है कोड डाल। ये क्या लिखा हुआ है, डायरेक्ट डेबिट इंस्ट्रक्शन एक्सेप्टेड। इससे ज्यादा और क्या प्रूफ होंगे यार, मैंने कोई वेरिफिकेशन दी, वही अकाउंट है, वही सारे स्टेप्स हैं, इसी तरह से आपने फॉलो करना है। अभी ये वर्किंग कर रहा है, मैं आपको तारीख भी दिखा देता हूँ, 11 तारीख है, 8वां महीना और 2024 है। ऐसा ना हो कि आप एक साल बाद वीडियो देख रहे हो और नीचे कमेंट्स करना स्टार्ट करते हैं, तो काइंडली इन चीज़ों से परहेज किया करें, किसी पर भी ऐसे झूठे फतवे ना लगाया करें। किसी के पास नॉलेज होती है तो ही वो आप लोगों के साथ शेयर करता है। मुझे नहीं पता और पाकिस्तानी लोग या इंडियंस क्या कर रहे हैं, आपको झूठ फैला रहे हैं अपने व्यूज़ बढ़ाने के लिए, लेकिन मेरा जो मेथड है वो 100% जब तक रियल नहीं होता मैं आपके साथ शेयर नहीं करता। जैसे ही आप कंफर्म बैंक पर क्लिक करेंगे ये आपसे कोड कहेगा। मैं अभी यहाँ पर वीडियो को थोड़ा कट कर रहा हूँ और मैं यहाँ पर कोड अपना डालने वाला हूँ जो मेरे मोबाइल में रिसीव हुआ है। भाई आपके सामने देखें यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, PayPal कोड। मैंने सिंपली यहाँ पर क्लिक किया, मेरे पास अकाउंट में कितने पैसे आए हैं, 0.01 GBP आ चुके हैं। मैंने सिंपली इसको क्लिक किया, यहाँ पर जो कोड मुझे मिल रहा है वो मैं कोड यहाँ से लगा दूंगा अपने PayPal account में 9061। अगेन कंफर्म पर क्लिक करूंगा, ये ले भाई your Wise payment LTD current has been confirm, done पर क्लिक करूंगा। मैं वापस आपको अपने अकाउंट में जाके दिखा देता हूं कि भाई ये मेरा अकाउंट ऐड हो चुका है, bank account ऐड हो चुका है। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं 4 स्टेप यहाँ पर अपने कंप्लीट कर चुका हूँ। यहाँ पर ये देखें ये भी टिक आ गया है, bank account एडिट। इससे ज़्यादा और वेरिफिकेशन क्या होगी यार, कोई VPN connect नहीं किया, कुछ नहीं किया, जिस तरह मैंने स्टेप बताए थे वही सारे फॉलो किए हैं। आपका भी इसी तरह से वेरीफाई हो जाएगा। यहाँ से आप इजीली अपने फंड्स को विड्रॉ करवा सकते हैं, जो भी आपकी टिकटॉक की पेमेंट हो, किसी भी चीज़ की पेमेंट हो। तो यार ये देखें आपके सामने कंफर्मेशन हो चुकी, मैंने कोई NIC नहीं जमा करवाया, मैंने कोई पाकिस्तानी एड्रेस नहीं करवाया, वही यूके की सिम थी, वही सब कुछ था। तो मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी, आपका अकाउंट भी वेरीफाई हो चुका होगा। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिएगा, अपने उन दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा जो इस चीज़ पर यकीन नहीं कर रहे हैं, जो कह रहे हैं यार ये झूठ है और वो पाँच पाँच हज़ार देके PayPal का अकाउंट बनवा रहे हैं। प्लीज़ उनके साथ ये शेयर लाजमी कीजिएगा। रियल इन्फॉर्मेशन है, ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन है। अभी तक ये बिल्कुल परफेक्ट वर्क कर रही है। आप लोग भी अभी के अभी अपना PayPal account बनाएं। मिलते हैं अगली वीडियो में, अल्लाह हाफिज़।